cusp के लिए बहुत सी रिक्वेस्ट आ रही थी। आप बोलेंगे cusp क्या है? तो cusp बहुत से लोगों के ऐसे सनसाइन होते हैं जो दो सनसाइंस के बीच में फॉलो करते हैं, यानी क्लियरली आप दोनों के ट्रेट्स अपने साथ लेके जाते हैं। ऐसे में आपको जिस जहाँ पे हैं, से फॉर एग्जांपल मैं अपना एग्जांपल देती हूँ, मेरा डेट ऑफ बर्थ है ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर। सो बहुत से लोग उसको saggitarius कहते हैं और बहुत से लोग Scorpio कहते हैं, क्योंकि ट्वेंटी सेकेंड नवंबर से हम saggitarius बिगिन कर रहे हैं और मेरी date of birth twenty first November है। सो ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर मैं cusp फॉलो करती हूँ, that fall करती हूँ cusp में। दैट मीन्स मैं ट्रांजिशन स्टेज पे हूँ, यानी Scorpio एंड हो रहा है एंड saggitarius बिगिन हो रहा है, तो मेरे अंदर दोनों के ट्रेट्स हैं। ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो दो सनसाइंस के बीच में फॉल करते हैं। हम लोग बहुत सारे लोग जो ऐसे cusp की कैटेगरी में आते हैं। आज से मैं इस सीरीज़ की शुरुआत करने लगी हूँ और क्योंकि इस सीरीज़ की शुरुआत मैं अपने सनसाइन से ही स्टार्ट करूँगी, यानी cusp between Scorpio and Sagittarius.
I'm a mother, teacher, guide and a friend, and these are my life lessons. I'm Dr. Neeti Kaushik and welcome to my channel Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik.
अब मैं इस पूरे वीडियो में मैं आपको बता दूं आपको क्या-क्या पता चलेगा। एक तो मैं आपके कैरेक्टर स्केच बताऊंगी, मतलब कौन से कैरेक्टर्स हैं। दूसरा, आप कौन सी डेट्स में फॉलो करते हैं, आपके लिए एक स्पेशल नाम है, वो नाम क्या है। तीसरी चीज़, आपकी नेगेटिव ट्रेट्स। नेगेटिव कहूँ तो ऐसे एरियाज़ जहाँ पे आप परेशान हो जाते हो, आपके पास आंसर्स नहीं है। Last but not the least, मैं आपको थोड़ी सी एडवाइजेस दूंगी हर cuspsign के लिए जो उनके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती हैं। तो शुरुआत करें। All those people who are born from eighteenth of November to twenty fourth of November, आप सब cusp में हैं। cusp किसका हुआ? Cusp of fire and water, Scorpio and Sagittarius. So fire and water का cusp हो गया और हर किसी का जिसका भी बर्थडे 18 नवंबर से लेकर 24 नवंबर के बीच में पड़ता है, आप सब इस cusp की कैटेगरी में आते हैं। इस cusp को कहा जाता है this is a cusp of revolution. जो लोग इन, इन दिनों के बीच में पैदा होते हैं, ये बड़े रेवोल्यूशनरी आइडियाज़ वाले लोग होते हैं। इनकी ज़िंदगी में एक ही काम होता है, बहुत सारे रेवोल्यूशंस लाना। ऐसे अपनी, अपनी जिस भी फील्ड में होंगे ये बहुत रेवोल्यूशनरी होंगे, ये हटके होंगे, अलग होंगे, इनकी सोच सेम नहीं होगी, इनकी सोच भी अलग होगी। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे आपकी, आपकी खूबियों की, राइट। आपके अंदर जो बहुत अमेजिंग ट्रेट्स हैं, आपके अंदर ना एक अलग सी एनर्जी है और कमाल की एनर्जी है, अलग से पैशनेट हैं। मतलब किसी भी चीज़ को आप पकड़ते हैं तो उसमें आपका पैशन ऐसा है कि बस घुस जाते हैं, मतलब आप रुकते नहीं हैं उस चीज़ को जब तक पूरा पूरा ना कर लो तब तक आपके दिमाग में वो धुन सवार रहती है। रेवोल्यूशन का cusp है ना, पैशन से तो भरे ही होंगे, इनक्रेडिबल स्ट्रेंथ है, इनक्रेडिबल एनर्जी है, कहाँ से लाते हो पता नहीं, लेकिन हर रोज़ आपके मन में आता है कि हाँ बहुत कुछ करने के लिए है। आप लोग उन चीज़ों के लिए स्टैंड लेते हो जो चीज़ें आपको सही लगती हैं, यानी अगर आपको ये लगता है ये चीज़ सही है तो आप उस चीज़ के लिए किसी भी हद तक स्टैंड ले लोगे, मतलब आप अडिग हो। आपकी सोच के हिसाब से वो चीज़ सही होनी चाहिए, अब भले ही वो हो या ना हो, लेकिन आप कट्टर सपोर्ट करते हो उन चीज़ों का जो आपको सही लगती हैं। आप कमाल के फ्रैंक हो, सच्चे हो, मतलब ऐसा नहीं है कि आप पर्दा रखते हो फेस पे, कुछ अंदर कुछ बाहर कुछ नहीं, जो है बोल दिया, अब वो पसंद आए या ना आए, अच्छा लगे या बुरा लगे, इस बारे में आप ज़्यादा सोचते नहीं हो, बड़े फ्रैंकली बातें कर लेते हो आप। आपके अंदर एक एम्पैथी बहुत कूट कूट कर भरी हुई है, एक वो कहते हैं ना, एक फीलिंग की दर्द किसी के लिए, जेनरोसिटी बहुत ज़्यादा है, एक इंटेंसिटी है जेनरोसिटी के आपके अंदर जो बहुत ज़्यादा है। आप एक कॉम्बिनेशन हो किसका, Scorpio एंड Sagittarius का। तो स्कॉर्पियंस की अगर हम बात करें तो स्कॉर्पियंस के अंदर हाई इंटेंसिटी होती है, किसी भी चीज़ को करने की एक शिद्दत होती है और एक, एक कहते हैं ना अंदर से आवाज़ आती है, वो तो Scorpio की आपके अंदर इंटेंसिटी हो गई। और Sagittarius बहुत कमाल के ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, विजनरी लोग होते हैं, वो विजन आ गया आपके अंदर, विजनरी हो गए बिकॉज आपके अंदर वो ऑप्टिमिज्म भी वहीं से आता है। तो these are the two beautiful traits that you carry from both of them. इसके अलावा आप हर चीज़ की तह तक जाते हो और उसके बाद तह तक जाने के बाद आपको तब मज़ा आता है जब आप किसी को स-, किसी बात की तह तक जाके समझते हो और वो चीज़ें आप दुनिया से शेयर करते हो, आप सबसे शेयर करते हो, क्योंकि जब आप शेयर करते हो आपको बहुत अच्छी फीलिंग आती है और आपको बहुत अच्छा लगता है। आप जैसे लोग ना किसी के लिए भी एक गाइड का काम करते हो जब वो एक मर्की टाइम से निकल रहे होते हैं, यानी एक ख़राब टाइम से, या जैसे कहते हैं ना गदला पानी लाइफ का, जो जब भी वो कहीं अब उनकी लाइफ में कुछ डामाडोल है या परेशानी है या उनको क्लैरिटी से समझ में नहीं आ रहा या थॉट्स नहीं है, तो वो आप आपके पास आते हैं, आप पे डिपेंडेंट होते हैं बिकॉज आप उनको बहुत अच्छे से हैंड होल्ड करते हो और बहुत ढंग से गाइड करते हो। ऐसे टाइम में आप इंस्पायरिंग हो, लीडर्स की तरह इंस्पायरिंग हो और आपको देखकर लोग बहुत इंस्पायर होते हैं। आप अपनी इंटेंसिटी जो है ना काम की, वो दो चीज़ों में लगाते हो, या तो सर्विस के लिए, मतलब दूसरों की हेल्प करने के लिए। अब वो हेल्प कोई भी हो सकती है, परिवार हो सकता है, बच्चे हो सकते हैं, या किसी एक विजन को लेकर, जैसे कि अब मेरा विजन है to transform 1 million lives, तो उस विजन को लेके आप सेल्फलेसली बहुत सा काम करते हो और बहुत लोगों तक पहुंचना चाहते हो और बहुत लोगों की लाइफ में पॉजिटिविटी डालना चाहते हो, हैप्पीनेस डालना चाहते हो, ट्रुथफुलनेस डालना चाहते हो, उनको लाइफ को कहते हैं ना ग्रास रूट लेवल से देखने की एक वो क्षमता डालना चाहते हो। आपके अंदर एक लस्ट होती है, लस्ट फॉर लाइफ, ज़िंदगी को जीने की लस्ट है, राइट? और आप उसको वर्थ बना देते हो, मतलब आप उस अपने जीवन को जीना वर्थ बनाते हो, और ताकि कहते हैं ना आप हमेशा याद रखे जाते हो, आप उसको अपनी अपनी अगर इस जीवन में आए हो तो उसको कारगर बनाते हो, सिद्ध बनाते हो। आपको लगता है कि हाँ मैं आई हूँ तो या आया हूँ तो कुछ करके जाऊँ, मतलब कुछ ना कुछ हेल्प करके जाऊँ, किसी ना किसी के लिए कुछ ना कुछ किसी भी तरीके से हेल्प करके जाऊँ। आपको कौन से ऐसे लोग हैं जो बहुत पसंद करते हैं, या आप उल्टा मुझे पूछना, मुझे बताना चाहिए कि आप ऐसे कौन से लोग हैं जिनको आप पसंद करते हैं, जो लोग काम के प्रति शिद्दत से काम करते हैं। आपकी बुक्स के अंदर वही गुड बुक्स में आते हैं। यानी आपको ऐसे हर इंसान से प्यार होता है, आपको वो हर इंसान अच्छा लगता है जो बिल्कुल शिद्दत से अपनी काम की तरफ 200% देता है। लेकिन जो कामचोर लोग होते हैं वो चाहे कितने ही भी आपके लिए अच्छा बोल लें, आपकी चमची मार लें, आपको कुछ भी कह लें, आप उन्हें कभी भी ना उस लेवल पे नहीं रखते हो, क्योंकि आपको लगता है नहीं ये काम से लापरवाही करता है या करती है। आपकी स्ट्रेंथ्स नटशेल में, आप एनर्जेटिक हो, एडवेंचरस हो, पावरफुल हो, अकम्पलिश्ड हो, जेनरस हो और पैशनेट हो। कमाल की स्ट्रेंथ्स हैं। अब हम बात करते हैं वीकनेसेस की। अब हम बात करते हैं उन एरियाज़ की जहाँ पे आपको थोड़ी सी डिफ़िकल्टी आती है और आपके साथ साथ शायद और लोगों को भी आती है। जितनी बार भी आपको बांधा जाए किसी भी चीज़ में, किसी सिचुएशन में, मतलब आपको ये कहा जाए ये बॉक्स है, इसी के हिसाब से काम करना है, मतलब आपको टू डू लिस्ट में एग्जैक्टली वर्ड बाय वर्ड बता दिया जाए कि बिल्कुल ऐसे ही करना है, जब आप वो टाइट डाउन फील करते हो ना तो आप बहुत फ्रस्ट्रेटेड फील करते हो और आपको ऐसा लगता है कि अ, नहीं यार ये this is not my cup of tea. आप अपने आप को स्टक फील करते हो, बहुत रेस्टलेस फील करते हो। आप बहुत कमाल के सीक्रेटिव हो, मतलब सीक्रेट्स रखना एट टाइम्स वो जब आप सीक्रेटिव हो, आप अपनी खुद की चीज़ें भी इतनी ज़्यादा शेयर नहीं करते, अपनी पर्सनल चीज़ें भी शेयर नहीं करते या बहुत सीक्रेटिव होते हो। मैं सजेस्ट यही करूँगी anybody who is cusp to to spill और to say whatever is there in the heart, उसको दिल में दिल तक नहीं रखो। बिना बात के लिए क्यों नासूर बनाते हो? अगर आपको लगता है कोई सुनने वाला नहीं है या आप शेयर नहीं करना चाहते हो, आपके अंदर वो चीज़ें हैं, लिख डालो, लिख के फाड़ दो, बट लिख दो, कहीं ना कहीं तो अंदर से वो आवाज़ निकलेगी ना, तो उसके लिए वो बेटर रहेगा। अ, बहुत एग्रेसिव पर्सनालिटी होती है, बहुत बार आपको सभी लोग पसंद नहीं करते क्योंकि उनको लगता है ये बहुत एग्रेसिव है। स्पेशली बहुत बार आपके बॉसेस जो होते हैं या आपके हायर अप्स होते हैं, जो घर में बड़े मेंबर्स होते हैं, उनको ऐसे लगता है कि आप थोड़े इंटिमिडेटिंग हो या, या मुझे कहना चाहिए अनअप्रोचेबल हो, मतलब वो, वो घबराते हैं आप तक आने में कि हम आएँ या नहीं आएँ। जो आपको बहुत अच्छे से जानते हैं वो थोड़े से उनको देख, आपको देखकर ऐसे लगता है कि वो थोड़े से इंटिमिडेट होते हैं आपसे, मतलब घबरा भी जाते हैं थोड़ा सा। आप इम्पेशेंट बड़ी जल्दी हो जाते हो।
जहाँ पे लगता है कि आपकी लाइफ में स्टिलनेस आ गई, वहीं पे आप इम्पेशेंट होना शुरू हो जाते हो। मतलब जहाँ आपको ऐसा लगता है आज मेरे पास कुछ नया करने को नहीं है, कुछ नया सीखने को नहीं है, कुछ नया कंट्रीब्यूट करने को नहीं है, तो आप इम्पेशेंट हो जाते हो, रेस्टलेस हो जाते हो। वो कहते हैं ना, जब एक रूटीन में आते हो तो आप बुरी तरह से रेस्टलेस हो जाते हो और आपको लगता है नहीं करना यार, छोड़ दे। That is the kind of feeling that you get. अगर आपकी एनर्जीज़ को ढंग से चैनलाइज नहीं किया जाए तो आप बहुत रिबेलस हो जाते हो, बहुत अनफोकस्ड हो जाते हो और आप अपने आपे में नहीं रहते हो। And then you try and run away from situations, from people, from everywhere, और आप अपना उस, उस नेगेटिविटी वाले जोन में आते हो, क्योंकि जब जब मून एनर्जी स्ट्रांग होती है, Scorpio स्पेशली गवर्न करता है, तो आपको हमेशा लगता है कि मैं कुछ ना कुछ मेरी लाइफ में होता रहना चाहिए। जैसे कहते हैं ना, चंद्रमा बढ़ता है या घटता है, कुछ ना कुछ तो कर रहा होता है ना। तो सिमिलरली आपको लगता है मेरी लाइफ में कुछ ना कुछ नया होते रहना चाहिए, कुछ ना कुछ मुझे पैशन होना चाहिए आज का दिन देखने के लिए या आज का काम करने के लिए। आप सेल्फिश हो बहुत बार, आप अपना पहले सोचते हो, दूसरों का बाद में सोचते हो। सेल्फिश की अगर मैं बात करूँ तो ये वर्ड कॉन्ट्रडिक्टरी है, क्योंकि मेरी डिक्शनरी में अगर मैं पूछूँ कि मैं पहले अपने बारे में सोचती हूँ फिर दूसरों का, तो मैं सोचती हूँ ये सेल्फ लव का पार्ट है। लेकिन एज सच दुनिया से बात करते हैं तो वो कहते हैं ये पर्सनैलिटी सेल्फिश पर्सनैलिटी है। अगर आप अपना पहले सोच रहे हो दूसरों का बाद में, तो ये सेल्फिश पर्सनैलिटी है। Well, it's a debatable topic. आप, अ, कमेंट में लिख के बताइएगा आपके हिसाब से ये क्या है। अब हम आते हैं आपके लिए थोड़ी सी एडवाइजेस। आप ज़िंदगी में जो भी करते हो आप अपने मन मुताबिक करते हो, आप अपने दिल को सुनते हो, आप अपने अंदर की आवाज़ सुनते हो और आप वो करते हो। अब भले किसी को अच्छा लगे या ना लगे, कि कोई आपको ये बोले कि हाँ ये कर या मत कर, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि आपके मन में है मुझे जो करना है वो करना है, क्या फ़र्क पड़ता है। वो मैंने एक रील में भी बोला था ना कि फ़र्क पैंदा है, वो वाली सिचुएशन। तो ऐसे में please understand, and this is a message to me also. Once in a while, it is very important to tell the people whom you love, who are there in your life, that you should tell them that they matter. Uh, अक्सर काम के जुनून में या अपने जुनून में हम भूल जाते हैं ये चीज़ें कहना। तो, uh, मैं कल रात को ही जब ये पेन डाउन कर रही थी तो I came and I told my husband, I, uh, told him that you really matter, and he says oh आज क्या हुआ। तो, uh, फिर मुझे समझ में आया कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, कुछ स्टेटमेंट्स ऐसे होते हैं जो आपको कह देने ही अच्छे हैं, मतलब आपके मुंह से बोल देने चाहिए। तो आपके लिए एडवाइस है, आप बहुत बार आपको लगता है आपको दिखावे की क्या ज़रूरत है, आपको कहने की क्या ज़रूरत है, आप अपने में इतना उलझे रहते हो, अपने में इतना बिजी रहते हो, तो कभी-कभार अपने लव्ड वंस को, अपने, अपने करीबी लोगों को, अपने चाहने वालों को, अपने साथ के लोगों को कह देना चाहिए that you really matter, because उनसे शायद उनको अच्छा लगेगा। दूसरा, आ, पाँच छः चीज़ें करोगे ना तो और बेटर होगा। पहला, कीप आस्किंग सम क्वेश्चंस। चुप मत हो जाया करो, जिप मत कर लिया करो अपने आप को हमेशा। Ask questions about their wellbeing, about what they have been doing, how they have been, बहुत ज़रूरी है। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, अटेंटिवली सुना करो। आप अपने कान में, काम में इतना मस्त होते हो, आप ध्यान भी नहीं देते हो कि आसपास क्या चल रहा है। तो जब वो कुछ बता रहे हो तो अपने दिमाग में वो जो आपकी, अ, मूवी अलग चल रही होती है ना, मतलब आपके दिमाग में कुछ सोच अलग चल रही होती है, वो कुछ बोल रहे होते हैं, आप सुन नहीं रहे होते, तो अटेंटिवली सुन लिया करो। तीसरा, last but not the least, उनकी गलतियों को माफ़ कर दिया करो। बहुत बार हम गलतियों को अंदर आप बांधे रखते हो बहुत अरसे तक, अपनी उनकी गलतियों को आप लेट गो नहीं करते हो, तो आपके लिए लेटिंग गो बहुत ज़रूरी है। बीइंग अ Scorpio तो बहुत बहुत ज़रूरी है, और स्कॉर्पियन cusp हैं आप, तो आपके अंदर वो दोनों traits हैं। सेलिब्रिटीज़ कौन हैं ऐसे वाले? केल्विन क्लीन नाम सुना है cusp में, और दूसरी celebrity Scarlett Johansson, this is the second one. Though there are many cusps which are born from 18th of November to 24th of November, but yes, these are two which, which I remembered vividly. So this was the first part of this video, and, uh, please comment box में आके बताइएगा आपको कैसा लगा, कितना मज़ा आया, और आपके परिवार में कोई भी एक cusp है या आपके फ्रेंड्स में या आपके नोन में कोई भी cusp है, कितना आप रेजोनेट करते हो इन क्वालिटीज़ के साथ, या आपको कुछ चीज़ों के आंसर्स मिले यहाँ ये सब देखने के बाद, कुछ चीज़ों को आप उन्हें एक्सेप्ट करने लगे ये सब देखने के बाद कि हाँ, this is perhaps their part of personality. So all the very best to you, enjoy this video and have a great time. मैं हर वीक एक cuspsign लेके आऊँगी और उसके बाद हम उससे रिलेटेड बातें करेंगे, डिस्कशंस करेंगे। ऑफ कोर्स एक जो वीडियो आता है that is all about our personality, it's all about our personal growth. Thank you so much and God bless you, and once again my heartfelt gratitude to each one of you.